नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से एक बहुत ही अच्छी, बहुत ही इंपॉर्टेंट मोरल स्टोरी आपके लिए लेकर आया हूं, जो आपको लाइफ में बहुत काम आने वाली है, बहुत ही अच्छी सीख मिलने वाली है। आज की स्टोरी का टाइटल है द थैंकलेस स्नेक। थैंकलेस का मतलब क्या होता है? हम जिसे बोलते हैं, अ, हिंदी में जैसे बोलें, हम बोलते हैं अकृतज्ञ, यानी जो उपकार को ना माने। आप उसके लिए अच्छा काम किए हो लेकिन उसे ना माने। जैसे हम बोल देते हैं नॉर्मल भाषा में नमक हराम है, है ना, उसके लिए अच्छा करो और वो आपके लिए आपका उल्टा कर दे, भला ना करे, उसे हम थैंकलेस कहते हैं। स्नेक यानी आप सभी को पता है सांप, तो अकृतज्ञ है ना सांप। अब ऐसे टाइटल दिया गया है नमक हराम सांप भी बोल सकते हो। चलिए देखते हैं, बहुत सारे यहाँ पे नए नए वर्ड्स की मीनिंग जानने को मिलेगा, पुराने वर्ड्स की मीनिंग का प्रैक्टिस आपको होगा, प्रोनाउंसिएशन, सही उच्चारण, ग्रामर, हर चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। वंस, एक बार, there was a kind hearted farmer. There was, was यानी था, और यानी एक काइंड हार्टेड का मतलब दयालु, जिसे हम रहम दिल बोलते हैं, रहम दिल फार्मर किसान था। अब देयर ये केवल सब्जेक्ट के रूप में यूज किया गया है, इसे हम इंट्रोडक्टिव, अ, वर्ड कहते हैं, तो यहाँ पे इसका कोई मीनिंग नहीं निकालेंगे। वैसे देयर यानी वहाँ होता है, अब ऐसे नहीं बोलेंगे कि एक बार वहाँ एक रहता था, नहीं, केवल सब्जेक्ट के रूप में यूज कर रहे हैं। यही देयर लास्ट में आएगा, बीच में आएगा, बहुत जगह आपको देखने को मिलेगा, तो वहां पे उसका मतलब होगा वहां, इस प्रकार, गो देयर, वहां जाओ, इस प्रकार से। तो यहाँ पे इसका मीनिंग नहीं निकल रहा है, ठीक है। तो एक बार एक, अ, रहमदिल किसान रहता था, था। So many a times, many, many यानी होता है बहुत बार, अ टाइम्स यानी कई बार, उसे हम सो मेनी अ टाइम्स यानी वो कई बार, he would help the other farmers in their field. वह वुड, वुड का बहुत सारा यूज होता है, वुड का एक और यूज होता है, विल के जगह फ्यूचर टेंस में भी, अ, विल के जगह हम पास्ट टेंस में वुड का यूज करते हैं। और एक वुड का यूज होता है, कुछ चीज किया करता था ऐसे बोलते हैं ना, तो भी हम वुड का यूज करते हैं। तो वह किया करता था, हेल्प यानी मदद, वो मदद किया करता था, सहायता किया करता था। द अदर फार्मर्स यानी दूसरे किसानों का, इन यानी में, देयर फील्ड्स यानी उनके फील्ड्स यानी क्या होता है, उनके खेतों में, तो उनके खेतों में उनका मदद किया करता था। He used to tend to the sick people. He used to, वह यूज्ड टू, यूज्ड टू का यूज हम कब करते हैं, जब हम पास्ट की कुछ आदतों को बताते हैं कि भाई उसकी ये आदत थी, वो ऐसे किया करता था, वो खेला करता था, दौड़ा करता था, भागा करता था, तो वहां पे यूज्ड टू का यूज करते हैं। ही यूज्ड टू, वह टेंड, अब टेंड यानी क्या होता है, टेंड का मतलब होता है साथ देना, साथ में चल देना, उसे टेंड बोलते हैं। तो वो साथ दिया करता था to the sick people, sick people यानी होता है बीमार लोगों की, बीमार लोगों का साथ दिया करता था। एंड और would always feed the hungry, would किया करता था, ऑलवेज यानी हमेशा, फीड यानी भोजन कराया करता था, खिलाया करता था, तो फीडिंग यानी होता है फीड यानी किसी को खिलाना, द हंग्री, हंग्री यानी भूखे, और भूखों को हमेशा खिलाया करता था।
He also liked to give love, वह ऑल्सो यानी भी, उसे भी, क्या भी, लाइक्ड यानी पसंद था, वो पसंद करता था, टू गिव यानी देना, लव प्यार, एंड केयर प्यार और जिसे हम प्रेम और केयर यानी होता है देखभाल, टू एनिमल्स जानवरों को, एंड बर्ड्स, बर्ड्स और पक्षियों को, ठीक है। तो वो हमेशा, अ, जानवर और पक्षियों को प्यार और देखभाल करना उसे पसंद, पसंद किया करता था, पसंद था उसे। वन डे एक दिन, the farmer went to a nearby village, किसान वेंट यानी गया, गो वेंट गॉन, तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस है तो हम सेकंड वर्ब, वर्ब का सेकंड फॉर्म का यूज करेंगे, वेंट का गया। अब यहाँ पे ऐसा तो फार्मर गोज, तो फार्मर जाता है, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो किसान गया, टू कहाँ गया, किसके पास गया, तो टू प्रेपोजिशन का यूज करते हैं, to a nearby village. अब यहाँ पे आता कि स्कूल गया है ना, तो टू स्कूल, तो स्कूल गया। तो इस प्रकार से बहुत सारी, आप कहीं भी जा रहे हो, किसी के पास जा रहे हो, तो टू प्रेपोजिशन का यूज करते हैं। तो किसान गया किसके पास गया, नियर बाई यानी पास के, उसे हम नियर बाई बोलते हैं, विलेज गांव, पास के गांव गया। As he was returning, as यानी जैसे या फिर जब, ही वॉज रिटर्निंग वह लौट रहा था, वॉज के साथ आईएनजी फॉर्म, वह में पास्ट कंटिन्यूअस टेंस रहा था, रही थी, ऐसे। जब वह लौट रहा था, he saw an injured snake on the road. He saw उसने, ही यानी वह भी होता है उसने भी होता है, उसने देखा, वह देखा ऐसे बोलेंगे तो अच्छा लग रहा है, तो उसने देखा। यहां पर भी आप देख रहे हैं वर्ब का second form see saw seen, तो हम सॉ का यूज कर रहे हैं, वर्ब का second form past indefinite tense. उसने देखा, एन यानी होता है एक, इंजर्ड, इंजर्ड यानी क्या होता है, इंजर्ड यानी होता है चोटिल, घायल, सांप को, ऑन यानी पर, द रोड सड़क पर, सड़क पर एक घायल। अब यहाँ पे एन क्यों लगाया, क्योंकि ई ध्वनि निकल रहा है, देखिए इंजर्ड, आ आ ई ई ओ ओ ऐसे ध्वनि निकले तो हम एन का यूज करते हैं। और बाकी है ना ब्लैक है, कैट है, बाकी एफ से जी से शुरू हो रहा है, ये सब बाकी जो बच गए मतलब हिंदी वर्णमाला के अनुसार, तो फिर आप बाकी में अ लगाएंगे एक के लिए। It seemed that when the snake was crawling across the road, some bullock cart had run over the creature. चलिए इसका ट्रांसलेशन करते हैं। It seemed, it seemed यानी ऐसा प्रतीत होता था। It seems होता तो ऐसा प्रतीत होता है। सीम्स यानी होता है लगना, दिखना, प्रतीत होना। तो it seemed ऐसा लगता था, दैट की व्हेन जब, द स्नेक, व्हेन यानी कब भी होता है, जब भी होता है, ठीक है, जब द स्नेक यानी सांप, वॉज क्राउलिंग यानी रेंग रहा था, वॉज के साथ आईएनजी फॉर्म, क्रॉल करना यानी क्या होता है, ऐसे ऐसे रेंगना, उसे क्रॉल बोलते हैं। तो जब सांप रेंग रहा था, अक्रॉस यानी रेंग कर पार कर रहा था, द रोड सड़क को, सम बुलक कार्ट यानी कोई, है ना, कुछ, बुलक कार्ट का मतलब होता है बैलगाड़ी, कुछ बैलगाड़ियां, had run over, had run over, तो रन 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 तीनों का रन का रन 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 तो थर्ड फॉर्म भी रन होता है। तो इसका मतलब क्या होता है, रन ओवर का मतलब होता है ऊपर से चले जाना। तो हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो इसका मतलब होता है पास्ट परफेक्ट टेंस, दिया था, चुका था, इस प्रकार से। तो कुछ बैलगाड़ी उसके ऊपर से गुजर गए थे, चल दिया था। द क्रीचर, क्रीचर यानी होता है उस प्राणी के, सांप के। Luckily the snake was alive, luckily यानी भाग्य से, किस्मत से, द स्नेक सांप, वॉज यानी था, अलाइव यानी जीवित था, जिंदा था। बट लेकिन it was unconscious, it was ये था, अनकॉन्शियस का मतलब क्या था, अनकॉन्शियस मतलब होता है बेहोश हो जाना, बेसुध हो जाना, अचेत हो जाना, अनकॉन्शियस, वो बेहोश था। इट्स वुंड्स, इट्स यानी उसका, वुंड्स, वुंड्स यानी होता है घाव, उसके घाव, वर यानी थे, ब्लीडिंग यानी उसके घाव से खून बह रहे थे, वाज या वर के साथ एनजी फॉर्म तो रहा था, रहे थे, उसके घाव से खून बह रहे थे। The kind farmer gently wrapped the injured snake in a cloth and took it home. The kind farmer, kind यानी था दयालु, मैंने बताया था दयालु, रहमदिल किसान ने जेंटली, जेंटली यानी होता है बहुत ही धीरे धीरे, बहुत ही आराम से, प्यार से, जेंटली बोलते हैं। धीरे से रैप्ड, डब्ल्यू साइलेंट होता है, रैप्ड नहीं पढ़ेंगे, रैप्ड पढ़ेंगे। डब्ल्यू आर यदि स्टार्टिंग में आ रहे हैं, ऐसा राइट होता है तो आप समझ जाइए डब्ल्यू साइलेंट है, वहां पे हमें डब्ल्यू को पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन लिखेंगे जरूर। तो क्या हुआ है ना, रैप्ड यानी लपेटा, द इंजर्ड यानी चोटिल, घायल सांप को इन अ क्लॉथ यानी कपड़े में, एंड और टुक इट होम घर ले गया, उसे घर ले गया, इट यानी उसे, इसे उसे दोनों होता है, क्योंकि सांप क्या था, लड़की थी लड़का था नहीं पता है, पुल्लिंग स्त्रीलिंग, तो हम इट के लिए यूज करते हैं। कोई बच्चा है तो हम बोलेंगे है ना, हम क्या बोलेंगे कि है ना, हम, हम वहाँ पे ही सी का यूज नहीं करते, वहाँ पे इट का यूज करते, क्योंकि बच्चा लड़का है कि लड़की नहीं पता, तो हम इट इज अ बेबी ऐसे बोल देते, ही इज अ बेबी ना बोल के इट इज अ बेबी ऐसे बोल देते। तो उसे टुक, टेक यानी ले जाता है, ऐसे हो जाएगा, टुक यानी ले गया, पास्ट टेंस टेक टुक ले गया, घर ले गया। एट होम यानी घर पर, the farmer washed and put some medicine, किसान ने वॉश यानी धोया है ना उसके घाव को, एंड पुट और लगाया, सम यानी कुछ, मेडिसिन यानी क्या होता है दवाइयां, और कुछ दवाइयां लगाई, ऑन यानी पर, इट्स वुंड्स यानी उसके घाव पर कुछ दवाइयां लगाई और धो दिया। Then he left the snake at home, फिर वह चले गया, द स्नेक यानी सांप को घर पर छोड़कर, एंड वेंट और गया, टू द मार्केट, कहाँ चला गया, और बाजार गया, ठीक है, तो टू का यूज कर रहे हैं द मार्केट, और बाजार चले गया। To get some milk for it, to get यानी लाने के लिए, सम मिल्क यानी कुछ दूध, थोड़ा दूध, फॉर इट यानी उसके लिए, उसके लिए कुछ दूध लाने के लिए चला गया। व्हेन ही केम बैक, जब वह केम बैक यानी वापस लौटा, कम बैक लौटता है, केम बैक वापस लौटा, तो केम का कम केम कम, तो सेकेंड फॉर्म केम होता है और फर्स्ट सेकंड, फर्स्ट और थर्ड सेम होता है। जब वह वापस लौटा, the snake had become conscious, the snake सांप, हैड बिकम यानी हो गया, कॉन्शियस यानी होता है होश में, वह होश में आ गया। इट बिट द फार्मर, और उसने बिट यानी काटा। बोलेंगे सर बाइट यानी काटना होता है, तो भाई बाइट का सेकंड फॉर्म बिट होता है, ई हट जाता है, सेकंड फॉर्म बन गया इसमें भाई। इट बिट उसने काट दिया, काटा द फार्मर किसान को, एंड ही डाइड और वह मर गया इंस्टेंटली, तुरंत, और वो और वो तुरंत मर गया। देखिए दूध पिला रहा है लेकिन सांप ने उसे काट दिया और वो तुरंत मर गया। द विलेजर्स सेड सैडली, गांव वालों ने, विलेजर्स गांव वालों ने, सेड कहा, सेस कहते हैं, सेस का सेकंड फॉर्म मतलब से का सेकंड फॉर्म सैड होता है। गांव वालों ने कहा, सैडली यानी दुख से, है ना, दुख, दुख होकर, उदास होकर कहा। The farmer did not know, किसान को डिड नॉट यानी नहीं पता था। पास्ट इंडेफिनिट टेंस में नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो डिड नॉट का यूज करते हैं। किसान को नहीं पता था या नहीं जानता था दैट की एन इविल, एक बुरा क्रीचर, एक बुरा प्राणी, जीव जंतु, नेवर कभी नहीं, चेंजेस बदल सकता है, इट्स नेचर अपना नेचर यानी क्या होता है, उसका जो स्वभाव है, उसकी जो प्रकृति है, उसे वो कभी नहीं बदल सकता। सांप है काटेगा ही, शेर है आपको खाएगा ही। भाई ये बचपन से थोड़ी पाल के रखा है, है ना। ये तो भाई कोई भी आप सोच रहे हो कि भाई इंसान जैसे इसको समझ आया कि भाई दूध पिला रहा हूँ तो नहीं काटे, नहीं, इसका स्वभाव है। वैसे भी ये सामने हम जितना डरते हैं ना, हमसे ज़्यादा तो ये जीव जंतु हम इंसानों से डरते हैं कि अरे भाई ये मुझे मारने तो नहीं आ रहा है, उसे क्या पता दूध पिलाने आ रहा है। इसका तो नेचर स्वभाव ही है कि इंसान को वो यही सोचते हैं कि हमें मारने ही आ रहे हैं, और वो अपनी बचाव में ऐसा करते हैं। ये नहीं कि ये बुरा है, वो अपने बचाव में ऐसा करते हैं। हम भी सांप आ रहे हैं तो भी अपने बचाव में कई बार उसे मार डालते हैं, बट जहाँ तक हो सके उसे मारे ना, कोशिश करें किसी भी तरह से उसे भगा दें। लेकिन हाँ, कभी ऐसी नौबत आ जाती है कि ज़रूरत है तो हमें समय के अनुसार चलना पड़ता है, बट कोशिश यही रहती है। मेरी भी कई बार बिच्छी वगैरह सांप वगैरह ऐसे पकड़ में आते हैं तो कई लोग ज़बरदस्ती मारते हैं। मेरी आदत बिल्कुल भी नहीं, डिब्बा वगैरह भर के थोड़े सेफ्टी के साथ, पता डिब्बा में डाला आप ही आप ही को काट लिया, सेफ्टी के साथ उसे और जंगल वंगल कहीं भी बाहर छोड़ दो तो ज़्यादा अच्छा भी किसी की जान बच जाएगी। तो यहाँ पे यही हमें शिक्षा मिलती है, मोरल यही है कि भाई जिसका स्वभाव जैसा है वो वैसा ही करेगा। हमें उसके साथ थोड़ा संभल के पेश आना, ये नहीं कि भाई दूध पिला रहा हूँ या उसकी हेल्प कर रहा हूँ, शेर है तो उसको सहलाने चले गए, वही काटेगा ही, उसका स्वभाव है। तो ये चीज़ हमें हमारी लाइफ में हमें सीखना है कि सामने वाला का स्वभाव हमें देखना है कि कैसा है, जहरीला है वो आदमी भी हो सकता है, बुरे स्वभाव का है तो आपके साथ बुरा ही करेगा, आप कितना भी अच्छा कर लो। तो यही सीख मिलती है, जैसे के साथ ऐसा करें। तो ये थी आज की स्टोरी। यदि थोड़ी भी समझ आई, समझाने का तरीका पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नए हैं, मेरे पुराने सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं, फिर भी थोड़ी सी भी हेल्प की ज़रूरत है। आप देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा लोग, बहुत ज़्यादा लोग उतने पसंद नहीं कर रहे हैं कि देख नहीं रहे हैं, वो समझ नहीं आ रहे। यदि आपको पसंद नहीं आ रहा है तो कमेंट कीजिए कि सर आपके वीडियोस पसंद नहीं आते हैं तो चेंज कर देंगे। पसंद आ रहा है तो कमेंट कीजिए कि हाँ सर कंटिन्यू रखें तो कंटिन्यू रखेंगे रखेंगे, क्योंकि अभी आप देख रहे होंगे उतने ज़्यादा व्यूज़ वगैरह नहीं आ रहे, तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा हो क्या रहा है। तो आप लोग कमेंट कीजिए, व्यूज़ से ज़्यादा मतलब नहीं है, बस आप लोग यदि पसंद आ रहा है तो मैं ऐसे वीडियो बनाते चलूँगा। कुछ चेंजेस करना तो बताइए, आप लोग दस लोग भी देखेंगे तो दस लोग के लिए वीडियो बनाऊंगा, बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, VISHNU A.T.P सर्च करेंगे टेलीग्राम में, वहाँ जाके फॉलो कर लीजिए। लोगो यही मेरे चैनल वाला VISHNU A.T.P मिल जाएगा, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। बहुत सारी पीडीएफ मैंने दी है। एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।